आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका स्वागत है। mexican american war की हम बात करेंगे दोस्तों, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। क्या आपको पता है कि america का ज्यादातर हिस्सा पहले mexico के पास, america ने mexico से छीन लिया। डोनाल्ड ट्रंप ये बोलते हैं कि अरे माइग्रेंट्स mexico से लोग आते हैं हमारे यहाँ, उल्टा है, उल्टा है यहाँ पे दोस्तों। america को माइग्रेंट्स नहीं बसाया है। और दोस्तों यहाँ पे mexico से america में लोग नहीं जाते हैं, लेकिन america ने mexico को बहुत बड़ा पार्ट छीना है, ठीक है ना। तो हम mexican american war की बात करेंगे। ये हमारा चैनल है, इस परिवार को आगे बढ़ाइए। लोग देखते हैं, बहुत सारे लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, भैया ऐसा मत करो, सब्सक्राइब का बटन दबाओ और उसके बाद बगल में बेल आइकन है। मुश्किल से दो सेकंड लगेंगे ना, सिर्फ दो सेकंड, दो सेकंड दे दो, हम लोग को बहुत ज्यादा बूस्ट मिलता है। साथ ही साथ अ, मुझे इंस्टा पे जरूर फॉलो करो, मैं ट्रैवल करने वाला हूँ अभी, अगले इसी महीने से ही ट्रैवल करूंगा, तो मैं अपडेट सारी यहाँ पे डालूंगा और मुझसे आप सवाल भी पूछ सकते हैं। अच्छा, अ, क्या है कि पीपीटी के लिए बहुत कमेंट आए थे कि सर बहुत बढ़िया पीपीटी है। और एक बात मुझे औ-, और याद है कि, अम, अभी जब मैंने पेट्रोल राइजिंग पे वीडियो बनाया था कि पेट्रोल के प्राइस जो है वो राइज हो रहे हैं, तो उसमें, अ, बहुत कमेंट बॉक्स में था कि थंबनेल बहुत बढ़िया है, गजब थंबनेल है सर, थंबनेल किसने बनाया? जो हमारे टेक्निकल हेड है अविनाश, उनका ये काम है, सुपर टैलेंट है वो। और जो भी थंबनेल और जो भी बैकएंड की डिजाइनिंग होती है, पीपीटी, पीपीटी एवरीथिंग, वो सब वही देखते हैं। तो भैया कमेंट बॉक्स में अगर अविनाश को बिग थैंक यू बोल दो अगर आपको पीपीटी और थंबनेल पसंद आते हैं, बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं वो। और इनफैक्ट कल का जो थंबनेल था, जो ट्रैवलिंग वाला था, उन्होंने अपनी ही फोटो लगाई थी। <laughs> तो जो देखना चाहे वो देख सकते हैं। फिलहाल, अ, हम बात करेंगे mexican american war की। देखिए ये 1847 में, 1847 में लड़ा गया था, है ना, मतलब 1846 से लेकर 1848, दो साल में लड़ा गया था और mexico के america ने बैंड बजा दी। पहले हम देखिए america के बारे में तो मैंने आपको कई बार बताया है, american वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस पे आप लेक्चर देखिएगा। america क्या है भैया, america ओरिजिनली ट्राइब्स का था, फिर यहाँ वहां पे ब्रिटेन गया, ब्रिटेन ने 13 कॉलोनीज बसाई और अल्टीमेटली हम देखते हैं कि ब्रिटिश के उल्टी सीधी टैक्स पॉलिसीज, पॉलिसीज की वजह से america ने आजादी छेड़ दी। american war of independence 1776 में शुरू हुआ और 10 साल के अंदर, मतलब 6 साल के अंदर ना america ने आजादी ले ली। 1789 में america सं-, america का संविधान बनता है और 1789 में जॉर्ज वॉशिंगटन पहले प्रेसिडेंट होते हैं। अब लेकिन america विस्तार करने लगा, एक्सपैंड करने लगा। पहले america इतना बड़ा नहीं था, लेकिन हम ये देखते हैं कि america धीमे धीमे बहुत बड़ा हो गया। ये है america, ठीक है। america अभी 50 स्टेट्स है टोटल, ठीक है, ओरिजिनली 13 थी, और नीचे आ जाओ तो mexico है। तो भैया ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो ना, ठीक है, ये सब पहले mexico के ही पास था, लेकिन america ने mexico को पहले, america और mexico आधे आधे थे, लेकिन, अ, america ने mexico को छीन लिया।
mexico का काफी पार्ट छीन लिया। और आप विश्वास नहीं करेंगे कि आज mexico का जो पूरा पार्ट छीना है america ने, america की मैक्सिमम इकोनॉमी वहाँ से ही आती है। अभी हम मैप में आसानी से देखेंगे, ठीक है, मतलब अभी देखेंगे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे। अब दोस्तों हम सबसे पहले तो mexico को देखते हैं, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, फिर हम स्टोरी पे आते हैं। mexico एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट, मतलब सभ्यता के हिसाब से भी mexico बड़ा इंपॉर्टेंट रहा। यहाँ पे मायन सभ्यता भी आई थी, फिर उसके बाद एस-, एस्टेक एम्पायर था, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा क्या कहते हैं कि बड़ा इंपॉर्टेंट रहा। अब mexico को आपको पता ही है, हर्नांडेज कॉर्टेस ने ये जो एस्टेक एम्पायर था ना पूरा का पूरा, ये तीन एम्पायर का मिलन, यहाँ पे इतनी खूबसूरत शहर हुआ करते थे, खूबसूरत मंदिर हुआ करते थे कि क्या बताएँ। आपको जान के हैरानी होगी कि mexico और भारत का कल्चर बहुत ज्यादा मिलता जुलता है। इनफैक्ट mexico और भारत के लोग भी, अगर आप उनके कलर देखेंगे ना, दोनों ब्राउन है। अगर mexican खड़ा हो जाए और इंडियन खड़ा हो जाए, आप पहचान नहीं पाएँगे, दोनों सेम ही लगेंगे। तो mexico को स्पेन ने सेवनटीन्थ सेंचुरी आते आते कंकर कर लिया, जीत लिया। अब mexico ने बड़ी लंबी लड़ाई लड़ी और फाइनली हम देखते हैं कि स्पेन, स्पेनिश एम्पायर से उसने इंडिपेंडेंस, आजादी हासिल की। ट्रीटी ऑफ कॉर्डोबा 1821 में साइन की गई और फाइनली हम देखते हैं जो स्पेनिश आर्मी थी और जो यहाँ पे रेवोल्यूशनरीज लड़ रहे थे, वो उसके मतलब वो युद्ध विराम हुआ। अब 1821 में आजादी, तीन साल तक कुछ समय तक यहाँ पे मोनार्की रही, लेकिन अल्टीमेटली 1824 के बाद mexico एक रिपब्लिक हो गया। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि भले ही mexico ने आजादी ले ली, अब भैया देखो आर्मी तो अभी तक स्पेन की थी, स्पेन स्पेनिश सबको देख रहे थे, mexico की आर्मी बहुत ज्यादा ताकतवर नहीं थी, ठीक है। Mexico actually was ill prepared. तो अब mexico का वॉर america से लड़-, लड़-, लगता है। अब america की क्या हालत थी, देखो ऐसा है ना कि america जो है वो भयानक एक्सपेंशन कर रहा था। 1803 में ही लुजियाना खरीद लिया जेफरसन ने स्पेन से, और यहाँ पे america के पास काफी बड़ा बॉर्डर हो गया। प्लस हम ये देखते हैं कि america ने ऊपर कनाडा आता है ना, इसको भी, अ, हम देखते हैं कि, अ, अपने में मिलाने की कोशिश की, लेकिन हो नहीं पाया ये। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं ना छोटी-छोटी ट्राइब्स, ठीक है, america ने इनकी जमीनी, जमीन को भी हत्या ली, ठीक है। तो america ने पूरी तरीके से एक्सपेंशन करना जो है वो शुरू किया, बहुत तेजी से, बहुत एग्रेसिवली एक्सपैंड कर रहा था। अब नीचे आता है mexico, तो america mexico को कैसे छोड़ दे। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन भी आ गया था, तो america में बड़ी बड़ी कंपनीज लगने लगी, बहुत बड़ा मार्केट हो गया america, दूसरे लोगों को एक्सपोर्ट करने लगा। अब mexico में भी इनस्टेबिलिटी थी। नॉर्दर्न mexico की बात करें, जब भी इनस्टेबिलिटी होगी तो समझिए प्रॉब्लम फिर जनरेट होगी। तो अगर हम नॉर्दर्न mexico की बात करें, नॉर्दर्न mexico में इनस्टेबिलिटी बहुत ज्यादा थी और ये 1821 से ही शुरू हो गई। तो ये जो पूरा का पूरा एरिया है टेक्सास, ये सब mexico के पास था और टेक्सास बहुत बड़ा एरिया था और यहाँ पे ही प्रॉब्लम चल रही थी। कभी नेटिव अमेरिकन यहाँ पे इन्वेड कर रहे हैं, कभी कमांचे यहाँ पे इन्वेड कर रहे हैं, कभी ट्राइब्स यहाँ पे इन्वेड कर रही है। और ये शुरू से ही था। नॉर्दर्न mexico को रूल करना थोड़ा सा मुश्किल रहा था कॉलोनियल एरा में भी। स्पेन ने 1521 से लेकर 1821 तक रूल किया था, तो मुश्किल था। तो नॉर्दर्न mexico में अनस्टेबिलिटी थी, जिसका फायदा america ने उठाया। अब हम बात करते हैं जेम्स के पॉक की, लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं टेक्सास रेवोल्यूशन की। देखिए, मैंने आपको बताया था कि टेक्सास america का पार्ट था, अरे सॉरी mexico का पार्ट था, और वहाँ पे प्रॉब्लम्स थी। हुआ क्या था दोस्तों, टेक्सास रेवोल्यूशन 1835 से 1836 तक हुआ। ये लगभग 7-8 महीने तक चला, अक्टूबर में शुरू हुआ, अप्रैल में खत्म हुआ। लेकिन टेक्सास जो यहाँ mexico के पास था, टेक्सास जो है वो चला गया, मतलब वो इंडिपेंडेंट हो गया, अभी america के पास नहीं गया। america ने mexico से टेक्सास छीन लिया था। आज america के पास है ना टेक्सास, तो वो आप देखेंगे कि mexico से ही छीना है, बॉर्डर शेयर करता है। लेकिन दोस्तों ये जो रेवोल्यूशन था ये क्यों हुआ? देखिए, सबसे पहली बात तो टेक्सास को उतने ज्यादा राइट्स दिए ही नहीं थे। यहाँ पे जो प्रेसिडेंट थे Antonio Lopez de Santa Anna, इन्होंने टेक्सास के लोगों को ज्यादा राइट्स दिए ही नहीं थे, ठीक है। और जब से आजादी मिली थी तब से उन पे टैक्स भी ज्यादा लगा रहे थे। बल्कि ये जो एरिया था ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहा है। टेक्सास, टेक्सास जो है mexico के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। आपको बता दूँ कि इसी एरिया में जैसे ही america के पास टेक्सास आया, यहाँ पे सोना डिस्कवर हो गया। गोल्ड रश ऑफ 1851 बड़ा इंपॉर्टेंट, और एक बार सोना डिस्कवर हुआ, america के भाग्य खुल गए। तो इतनी ज्यादा वेल्थ है कि america ने बहुत ज्यादा ताकत बटोरी यहाँ से। तो रेवोल्यूशन जो है वो 1835 में शुरू हुआ। जैसा कि मैंने बताया कि पॉलिटिकल और कल्चरल क्लैशेस थे mexican गवर्नमेंट और जो american सेटल हुए थे टेक्सास में। ऐसा क्या हुआ था ना कि अमेरिकन भी बहुत ज्यादा आ गए थे टेक्सास में सेटल हुए। अब mexico कहती ये तो अमेरिकन है, हम इनको क्यों राइट्स दें, वैसे ही ये बहुत ज्यादा एक्सपैंड कर रहे हैं, एक दिन हमसे छीन लेंगे ये टेक्सास। तो यहाँ पे जो mexican गवर्नमेंट है बहुत ज्यादा सेंट्रलाइज्ड और राइट्स ऑफ सिटीजन्स कंटिन्यूअसली उनको दबाया जा रहा था कि तुमको हम कोई भी राइट्स नहीं देंगे, ऊपर से टैक्सेस और ज्यादा लगा देंगे। अब दोस्तों इसका नतीजा ये हुआ कि जब हद से ज्यादा mexico, mexican सरकार की प्रॉब्लम हो गई और उसके बाद जब यहाँ पे प्रेसिडेंट ने बोला कि अब तो टेक्स, टेक्सास को हम लड़के लेंगे, आर्मी प्रिपेयर हो जाओ और एक साइड से मारना शुरू करो यहाँ के लोगों को, क्योंकि ये बहुत ज्यादा उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं, तब हम देखते हैं टेक्सास रेवोल्यूशन होता है। टेक्सियन आर्मी थी under the command of Sam Houston, और हम ये देखते हैं कि मार्च आते आते टेक्सन, टेक्सियन आर्मी ने मेक्सिको को हरा दिया, mexican ट्रूप्स को खदेड़ने में कामयाब हो गए और फाइनली टेक्सास आजाद हो गया, एक रिपब्लिक हो गया। तो मेक्सिको का को बहुत बड़ा झटका लगा टेक्सास के रूप में और अल्टीमेटली दोस्तों यही बहुत बड़ी वजह बना वॉर की। आपको बता दूं mexican american war की सबसे बड़ी वजह यही टेक्सास रेवोल्यूशन बना, क्योंकि अमेरिका 1845 में जबरदस्ती ठीक 10 साल बाद टेक्सास को ट्वेंटी एट्थ स्टेट घोषित कर लेगा। अभी तक अमेरिका के पास टोटल 50 स्टेट्स नहीं है, ट्वेंटी एट्थ अट्ठाईसवां स्टेट रिपब्लिक ऑफ टेक्सास को यह अपने अंदर मिला लेगा, जो बहुत बड़ी वजह बना mexican american war की। नहीं दोस्तों, टेक्सास जो है वो अमेरिका ने, सॉरी इंडिपेंडेंट हो गया हो, लेकिन मेक्सिको ने उसको कभी रिकॉग्नाइज ही नहीं किया। अब जब तक मेक्सिको रिकॉग्नाइज नहीं करेगा तब तक काहे का आजादी, काहे की आजादी? तो आजाद हो गया, लेकिन मेक्सिको ने बोला हम तुम्हारी आजादी मानते ही नहीं है। अब अमेरिका की जीवें लटक गई। जेम्स के पॉक आए, अमेरिका के प्रेसिडेंट थे 1845 से लेकर इलेवेंथ प्रेसिडेंट थे 1845 से लेकर 1849 तक। बहुत लालची इंसान थे ये। ये चाहते थे कि टेक्सास अभी आजाद है, टेक्सास को भी अपने पास ले लो, कैलिफोर्निया को भी अपने पास ले लो, और सबसे इंपॉर्टेंट न्यू मेक्सिको को, मतलब पूरा मेक्सिको ही अपने पास ले लो। नॉर्थ तो इनके पास आ ही जाएगा, साथ ही साथ साउथ वेस्ट भी अपने पास ले लो। बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल था। टेक्सास नया नया आजादी लिया हुआ था, नया नया रिपब्लिक था, तो आसान था। अब लेकिन दोस्तों हुआ क्या कि, अ, मेक्सिको और अमेरिका के रिलेशन 1845 आते आते बहुत ज्यादा खराब हो गए। पॉक ने जैकरी टेलर को भेजा टेक्सास में। टेलर के पास साढ़े तीन हजार american फोर्सेस थी और जो डिस्प्यूटेड लैंड था ना, टेक्सास में डिस्प्यूटेड लैंड था, ठीक है, बॉर्डर एरिया डिस्प्यूटेड था। मेक्सिको कह रहा था ये डिस्प्यूटेड एरिया हमारा है, और इधर अमेरिका कह रहा था, जैकरी कह रहे थे, जो जैकरी टेलर थे वो कह रहे थे कि डिस्प्यूटेड एरिया हमारा है, हम तो फोर्स से ले लेंगे। देखिए ये चीज तो बिल्कुल पक्की है कि बहुत बुरी तरीके से मेक्सिको हारा। अगर हम इतिहास की बात करें तो ये युद्ध ऐसा है जिसमें मेक्सिको की भयानक बेइज्जती हुई, बहुत ज्यादा, क्योंकि दोस्तों मेक्सिको का आधा एरिया ले गए, कैलिफोर्निया तक ले गए। कैलिफोर्निया, और आज कैलिफोर्निया अमेरिका की जान है अगर इकोनॉमी की बात करें तो। आप ये समझिए कि जो न्यूसिस रिवर थी, अमेरिकन जो थे वो न्यूसिस रिवर पे आ गए, लेकिन यहां पे हम ये देख रहे हैं कि आ, किसी तरीके से लड़ाई रोकने की बात थी, और फिर उसके बाद इंटरनेशनल प्रेशर भी था कि अभी रुक जाओ। तो यहां पे जो प्रेसिडेंट थे पॉक, उन्होंने इस पूरे एरिया को खरीदने की बात की। उन्होंने बोला कि चलो ठीक है, लड़ाई लड़ाई माफ करो, हम तुमको 25 मिलियन डॉलर देते हैं। एक्चुअली जो डिस्प्यूटेड एरिया था वो ग्रैंडे बॉर्डर था, टेक्सास का ग्रैंडे बॉर्डर, तो हम तुमको 25 मिलियन डॉलर देते हैं और ये रियो ग्रैंडे बॉर्डर तुम हमको दे दो।
अब देखिए mexico में अब बहस शुरू शुरू होगी कि अब हम क्या करें, क्या हम वॉर के लिए जाएं। अब देखिए वॉर के लिए जाते तो अभी तो वॉर हुआ नहीं है, ये 1845 चल रहा है, लेकिन यहां पे आपको पता ही है कि वॉर होता, मैंने बता दिया, तो mexico हारता, क्योंकि mexico की आर्मी अभी बहुत इल प्रिपेयर्ड थी। अभी तो 1821 में उसको आजादी मिली है और ऊपर से इतने ज्यादा रिबेलियन, टेक्स, टेक्सास रेवोल्यूशन, तो इतना कुछ चल रहा था mexico में कि mexico की army was actually ill prepared. तो दैट्स वाई हुआ क्या कि mexico ने काफी सोचा कि क्या हम पैसे ले लें और ये डिस्प्यूटेड एरिया दे दें, लेकिन दोस्तों आप खुद समझिए कि कोई देश अपना डिस्प्यूटेड एरिया अगर पैसे के लिए देगा, पब्लिक तो छोड़ेगी नहीं ना। तो यहां पे जितने भी लोग थे उन्होंने बोला कि ऐसा शायद नहीं सही रहेगा। हालांकि कई बार मिनिस्ट्री ने, वॉर मिनिस्ट्री ने 6 बार अपना मतलब सोच बदली, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने 16 बार, लेकिन अल्टीमेटली ये डिसाइड किया कि हम वॉर लड़ेंगे, हम युद्ध लड़ेंगे, लेकिन हम ये एरिया नहीं देंगे आपको, क्योंकि डिस्प्यूटेड है, नहीं ना mexico का है ना america का है। america कहता है ये एरिया हम ले लेंगे, लेकिन mexico ने बोला नहीं लड़ लो, लड़ के तुम ले लो तो ठीक है, ऐसे तो हम नहीं देंगे, ठीक है। तो डिस्प्यूटेड टेक्सास बॉर्डर का जॉन स्लाइडल को जो भेजा वो बिल्कुल फेल हो गया। और फिर हम ये देखते हैं कि, अ, स्लाइडल को घुसने तक नहीं दिया। जो mexican के प्रेसिडेंट थे वाक्विन हरेरा, उन्होंने स्लाइडल को घुसने तक नहीं दिया। बस इधर जनरल जैकरी अपनी पूरी फोर्सेस के लिए तैयार थे और उसके बाद शुरू हो गया। 1846 में वॉर शुरू हो जाता है। और जैसा कि मैंने बताया कि ये वॉर क्या मतलब ऐसा ही था क्योंकि बहुत ज्यादा नुकसान झेलना, झेलने वाले थे। ये जो वॉर है दोस्तों ये 25 अप्रैल को शुरू हो गया था। 6 मई को, 9 मई को यहां पे पॉक ने, अ, जेम्स के पॉक ने ये मैसेज दे दिया कांग्रेस को कि भैया देखो हम वॉर में हैं और, अ, बिल्कुल परेशान मत हो, हम बहुत जल्दी आपको खुशखबरी देने वाले हैं। अब खुशखबरी तो उन्होंने दे दी। mexico की army was highly ill prepared, क्योंकि दोस्तों mexico के पास पहली बात तो उनके स्टेट अभी तक फॉर्म नहीं हुए थे, अभी तक उसका स्टेट फॉर्म ही हो रहे थे, वो स्टेट को अभी तक फॉर्म कर रहे थे। टेक्सास उनके पास ऑलरेडी चला गया था। अब mexico का जो, mexico की जो आर्मी थी वो भी बहुत ज्यादा एक्टिव नहीं थी। mexico की आर्मी जो थी परमानेंट फोर्सेस और एक्टिव मिलिट्री मैन जो 12 रेजिमेंट्स में डिवाइडेड थे। लेकिन ये जो ब्रिगेड्स थी दोस्तों इसमें ज्यादातर मिलिशियाज थे जिनको प्रॉपर एक्सपीरियंस ही नहीं था वॉर का, ना ही इनको कोई खास ट्रेनिंग दी गई थी। अब इधर america की जो आर्मी थी वो बहुत ही ज्यादा प्रोफेशनल, america ने बहुत पैसा भी था america के पास, तो भर भर के पैसा यहां पे डाला हुआ था, मॉडर्नाइज्ड हथियार। mexico के पास ये सब कुछ भी नहीं था। तो ये वॉर तो mexico को हारना ही था। और अल्टीमेटली हम देखते हैं कि 2 साल तक वॉर चला। 1847-48 america ने टेक्सास फोर्ट को ऑक्यूपाई कर लिया, इंपॉर्टेंट सिटीज में घुस गए और अल्टीमेटली 2 साल बाद फरवरी दो अठारह सौ अड़तालीस को treaty of Guadalupe Hidalgo sign की गई और फाइनली इस वॉर को एंड किया गया।
अब आपको बता दूं कि कैलिफोर्निया, नेवाडा, यूटा जो न्यू mexico के थे, एरिजोना, कोलोराडो जो पार्ट्स ऑफ टेक्सास के थे, ओक्लाहोमा, कंसास, वो सब america के पास चले गए। america ने पैसे भी दिए। america ने बोला कि चलो ठीक है, हम पैसे भी देंगे, वॉर तो हम जीत ही गए हैं, चाहे चाहता तो america ना भी देता, लेकिन फिर america ने कहा कि ये एक्चुअली बॉर्डरिंग एरिया है तो इतनी ज्यादा दुश्मनी भी ठीक नहीं। america ने पंद्रह मिलियन डॉलर दिए, ठीक है। और आपको बता दूं कि पंद्रह मिलियन डॉलर इससे पहले जब हॉस्टिलिटीज थी america और mexico में, तो मैंने आपको बताया था कि अ, america जो अ, यहाँ पे वॉर में, मतलब वॉर शुरू होने से पैसे देने वाला था वो बहुत ज्यादा थे, वो दुगने थे, लेकिन एक बार america वॉर जीत गया तो उसने कम दिए। एक और चीज बता दूं कि america में भी ऑपोजिशन था, बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि आप वॉर में मत जाओ, ठीक है। डेमोक्रेट्स ये कह रहे थे कि ठीक है आप वॉर में जाओ, लेकिन बाकी जो मेंबर्स थे विग पार्टी के, विग जो बाद में रिपब्लिकन बनी, रिपब्लिकन पार्टी की पेरेंट पार्टी विग पार्टी है। अभी दोस्तों क्या चल रहा है आप ध्यान से देखिए, अभी 1848 है, तीन साल बाद ही अब्राहम लिंकन का उदय होगा और वो रिपब्लिकन पार्टी, विग पार्टी को रिपब्लिकन पार्टी, तो विग पार्टी ने बोला कि कॉन्फ्लिक्ट बिल्कुल भी नकारो, आप कॉन्फ्लिक्ट मत करो, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं था कि america बिल्कुल एक साथ था, america भी इस पे डिवाइडेड था, लेकिन दोस्तों यहां पे कुछ हुआ नहीं। और हम ये देखते हैं कि america ने इस ट्रीटी को रेटिफाई किया, कांग्रेस ने इसको रेटिफाई किया और फाइनली america के पास टेक्सास आ गया। अब उसके बाद दोस्तों विग पार्टी को फिर उनके ऊपर गद्दारी का भी आरोप लगा। विग कह रही थी कि बिना बात के हमको वॉर में जाने की कोई जरूरत है ही नहीं, हम क्यों बिना बात के वॉर में जा रहे हैं जब आपको पता है कि इससे कुछ हासिल नहीं होगा, हमारे पैसे भी जाएंगे, लोग भी मारे जाएंगे और दूसरे देश जो हमारा बॉर्डरिंग स्टेट है उसको भी नुकसान होगा। लेकिन यहां पे पॉक ने एक ना सुनी, तो वॉर शुरू होता है। america ने पीस की कोशिश की, इधर अ, america की अंदर की भी पार्टी कह रही थी कि भैया मत जाओ वॉर में, लेकिन दोस्तों कुछ हुआ नहीं, वॉर हुआ। और उसके बाद जैसा कि मैंने बताया कि जो इंपॉर्टेंट शहर थे वो america ने, mexico के इंपॉर्टेंट शहर पे america का कब्जा हो गया। न्यू mexico, कैलिफोर्निया, इन सब पे इनका कब्जा हो गया। और उसके बाद बहुत सारी बैटल्स लड़ी गई और अल्टीमेटली फरवरी अठारह आते आते america का वैसे ही अपर हैंड था, जैसा कि मैंने बताया डिसाइसिव विक्ट्री america को मिली थी। और बहुत सारे लोग इसमें इलनेस से भी, इंफेक्शन और डिजीज से भी मर गए थे, पुअर सैनिटेशन, येलो फीवर हो गया था। ऐसा होता था, इतना ज्यादा खून बहता था कि, अ, बहुत सारे जो सैनिक थे वो बीमारियों से ही मर जाते थे। तो यहां पे आर्मी की बैटल से तो जान गई ही गई, साथ ही साथ बीमारी से भी जान गई। तो मम्स, स्मॉल पॉक्स, मिजल्स उस समय इनको रोकने का कोई भी तरीका था नहीं। फिर जैसा कि मैंने बताया ट्रीटी साइन हुई और इस ट्रीटी ने दोस्तों सब कुछ बर्बाद कर दिया। मेक्सिको पूरी तरीके से बर्बाद हो गया। फाइनली मेक्सिको ने रिकॉग्नाइज किया कि ठीक है टेक्सास आपका है। अभी तक टेक्सास को रिकॉग्नाइज ही नहीं कर रहे थे, लेकिन उन्होंने बोला कि ठीक है टेक्सास आपका है। और उसके बाद जो कैलिफोर्निया था वो भी इनके पास गया। सब कुछ बेसिकली हम ये देखते हैं कि ये जो एरिया, जो डिस्प्यूटेड एरियाज थे वो america ने छीन लिए, एक तरीके से पूरी तरीके से छीन लिए। उसके बाद फिर जैकरी टेलर आए। अब आपको बता दूं कि यहां पे बहुत ज्यादा डिबेट है। देखिए इंटरनेशनल प्रेशर बहुत ज्यादा था। मैंने बताया ना कि mexican war एक बहुत बेइज्जती है मेक्सिको की, क्योंकि मेक्सिको ने अपना आधा एरिया खो दिया था। लेकिन आप ये समझिए कि मेक्सिको एक बहुत ही वीक नेशन था। america के ऊपर यह आरोप लगा है कि आपने इतनी गलत किया है, इतनी नाइंसाफी की है कि एक वीक नेशन को, भाई आप वहां पे वॉर लड़ो, वहां पे लड़ाई करो जब फुटिंग इक्वल्स हो, लेकिन आपको पता है दूसरा नेशन हारेगा और आपने फोर्स की मदद ली, उसकी वजह से उस फोर्स की मदद लेके आपने हरा दिया है और यह बहुत ही गलत है। इस वॉर को दोस्तों most unjust ever waged by stronger against a weaker nation बोला जाता है। मतलब एक तरीके से सबसे दुर्भाग्यपूर्ण युद्ध जो एक ताकतवर देश ने एक कमजोर देश के खिलाफ किया। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चला। लेकिन दोस्तों अब जो है सो है। उसके बाद हम ये देखते हैं कि कुछ ही टाइम, मतलब एक साल, एक दो साल बाद यहां पे गोल्ड डिस्कवर हो गया। और उसके बाद जब गोल्ड डिस्कवर हुआ, गोल्ड रश, फिर तो दोस्तों there was no looking back. America की किस्मत चमक गई, america अमीर होता गया। मेक्सिको में अभी बहुत ज्यादा दिक्कतें हैं, अनस्टेबिलिटी है। जो ड्रग लॉर्ड्स हैं वो मेक्सिको से ही निकले हैं। मिगुएल फेलिक्स का आपने नाम सुना होगा। उसके बाद अभी भी मेक्सिको जो है वो वॉर में ही है और इंटरनल वॉर है ये, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के खिलाफ वॉर छेड़ा है। मेक्सिको में क्राइम ज्यादा है कुछ एरियाज में। तो दोस्तों ये लेक्चर था। अगर आप चाहते हैं मैं और भी किसी पे लेक्चर बनाऊं, कोई टॉपिक पे लेक्चर बनाऊं तो मुझे बताइए। कुछ रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.